जी तो फ्रेंड, हमारा पेपर स्टार्ट हो चुका है। तो जब भी हम डिवाइस एक्टिव करेंगे तो उस पर सबसे पहले ये टाइमर चलने लग जाएगा। इस टाइम के अंदर अंदर हमने पेपर सबमिट करना होता है। टोटल इकतालीस क्वेश्चन होते हैं, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस वाला पास होता है इसमें। सबसे टफ पेपर होता है, इसी में बच्चे फेल हो जाते हैं। तो ये मैं आपको कंप्लीट तरीक़ेकार बताऊंगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना और बेल को भी ज़रूर दबाना। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन। तो शुरू करते हैं पहला सवाल। क्वेश्चन ये है कि क्या सर्वे के बाद Bisp मुस्तहिकीन की माली इमदाद रोक दी जाएगी? यानी कि जो सर्वा हो रहा है इसके बाद क्या वो जो माली इमदाद मिल रही है वो रोक दी जाएगी? आंसर इसका हाँ, Bisp ने अभी फ़ैसला नहीं किया या नहीं। तो इसका दूसरा जवाब है Bisp ने अभी फ़ैसला नहीं किया। इसके बाद दूसरा सवाल, Bisp के मौजूदा सर्वे में किन घरानों का शुमार किया जाएगा? तो इसका आंसर है सिर्फ Bisp के मौजूदा मुस्तहिक घरानों का, सिर्फ गरीब घराने, मुल्क के तमाम घराने। तो इसका जवाब है मुल्क के तमाम घराने, इनसे जितने भी घराने होंगे, अमीर हों या गरीब, सब का सर्वा किया जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन, अगर घराने में मौजूद कोई आर्जी मेहमान आपको मालूमात देने पर मजबूर करे तो आपका रद्द-अमल क्या होगा? इसका आंसर है इसे कहें कि अपनी बारी का इंतज़ार करें, इसे समझाएं कि यहाँ मालूमात नहीं ली जा सकती, इसे नज़रअंदाज कर दें, इसे कहें कि मालूमात उसके घर की दहलीज़ पर जमा की जाएगी। तो इसका ये पांचवा आंसर है, इसे कहें कि मालूमात उसके घर की दहलीज़ पर जमा की जाएगी। चौथे क्वेश्चन का जवाब, घरानों की मालूमात का मौजूदा हालात से मुनासबत ना रखना। तो डिवाइस पे इसका क्वेश्चन देख लेना और आंसर यही है इसका, पहला पहला घरानों की मालूमात का मौजूदा हालात से मुनासबत ना रखना। जी तो पांचवा सवाल, सर्वे में इंदराज के लिए मुंदरजा ज़ैल में से किन चीज़ों का होना लाज़मी है?
तो इसका आंसर है मकामी विलेज कौंसल से तस्दीक शुदा रिहाइश दस्तावेज़ात, घराने में कम अज़ कम एक शादीशुदा ख़ातून का होना, अठारह साल से कम उम्र अफराद का फार्म बे, शनाख्ती कार्ड नंबर और इनमें से कोई नहीं। तो इसका ये लास्ट वाला जवाब है, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर छः, अगर घराने का फ़र्द मालूमात फ़राहम करने से इनकार कर दे तो आपका रद्द-अमल क्या होगा? उसको शाइस्तगी से समझाएं, लेकिन अगर वो फिर भी इनकार इनकारी हो तो पता दर्ज करके डिक्लाइन मुंतखब करें और अगले घराने पर चले जाएं। दूसरा आंसर, इसकी तस, तस्वीर लें, ऐप पर पता डालें और रसीद स्कैन करके उसे थमा दें। उसके हमसायों से पूछ गुछ करके जिस कदर हो सके मालूमात का अंदराज कर लें। तो इसका ये पहला है, उसको शाइस्तगी से समझाएं, लेकिन अगर वो फिर भी इनकारी हो तो पता दर्ज करके डिक्लाइन मुंतखब कर दें और अगले घर पर चले जाएं। ये इसका जवाब है। सातवां क्वेश्चन, अगर कोई शख्स लाजमी अज्जा में से किसी एक या एक से ज़्यादा सवालात के जवाब ना देना चाहे तो क्या करना चाहिए? उसके लिए आंसर ये है, अपने सुपरवाइज़र से राब्ता करें ताकि वो आकर बात कर सके, जितना हो सके मालूमात इकट्ठी कर लें। उसे समझाएं कि लाजमी मालूमात देने पर डाटा महफूज करें। तो इसका ये तीसरा आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ, अगर कोई सियासी मुदाखलत से सर्वे प्लान को मुतासर करने की कोशिश करे तो एनोमरेटर का रद्द-अमल एनोमरेटर का रद्द-अमल क्या होगा? नंबर एक, पुलिस को इतला दें, उसे रोकने की हर मुमकिन कोशिश करें, पुरसकून रहते हुए अपना काम जारी रखें, पुरएतमाद होकर अपने मकासद बयान करें, अगर मामला हल ना हो तो अपने सुपरवाइज़र को इतला पहुंचा कर काम रोक दें। ये इसका चौथा जवाब है। पुरएतमाद होकर अपने मकासद बयान करें, अगर मामला हल ना हो तो अपने सुपरवाइज़र को इतला पहुंचा कर काम रोक दें। क्वेश्चन नंबर नौ, अगर एक इनोमरेटर के लिए रोज़ाना के हिसाब से मुकम्मल फार्म पुर करने की औसत हद क्या है?
तो इसका पहला आंसर बीस तक, दस से कम, पंद्रह तक, बीस से पच्चीस के दरमियान, कोई हद नहीं। तो ये बीस फार्म हमने डेली करनी है, इससे ऊपर नहीं जा सकते, इससे कम कर सकते हैं। बीस से कम फार्म हो सकते हैं लेकिन बीस से ऊपर नहीं हो सकते। क्वेश्चन नंबर दस, इंटरव्यू देने वाले के जवाब की बुनियाद पर अगर किसी एशन के इंतखाब में दुश्वारी हो तो आप क्या करेंगे? सवाल खाली छोड़ देंगे, मालूमाती किताबचा से रहनुमाई लें, अपने सुपरवाइज़र से राब्ता करें, अपनी समझ के मुताबिक जवाब दर्ज कर लें। तो इसका दूसरा जवाब है मालूमाती किताबचा से रहनुमाई लें और अपने सुपरवाइज़र से राब्ता करें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, फार्म पुर करने की मुकर्रर हद क्या है? तो इसकी अट्ठारह से इक्कीस, अट्ठारह से बीस, दस तक या बीस से ज़्यादा। तो इसकी हद है अट्ठारह से बीस तक, इससे ज़्यादा फार्म पुर नहीं कर सकते। क्वेश्चन नंबर तेरह, अगर दो ख़ानदान जो रिश्ते से मुंसलिक भी हों और एक छत के नीचे रह रहे हों मगर खाते पीते अलग अलग हों, क्या एक ही घराने में शुमार होंगे? आंसर, मज़ीद तफसीलात की बुनियाद पर अंदाज़ा लगाया जाएगा, शुमार नहीं होंगे, शुमार होंगे। तो इसका दूसरा आंसर है कि ये शुमार नहीं होंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह, घराने में ऐसे लोग भी शामिल किए जाएंगे जो नौ माह से कम अरसे के लिए आर्जी तौर पर मौजूद नहीं। आंसर इसका मज़ीद तफसीलात के लिए बुनियाद पर अंदाज़ा लगाया जाएगा, गलत, दुरुस्त। तो इसका गलत है। आंसर नंबर दो, ये गलत होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्या ऐसे पाकिस्तानी अफराद जो कौमी शनाख्ती कार्ड ना रखते हों उनका शुमार किया जाएगा? नहीं, हाँ, जेल में बंद कैदी। तो इसका दूसरा आंसर है हाँ, उनका भी शुमार किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, मुंदरजा ज़ैल में से कौन से आर्जी तौर पर घर से दूर अफराद का इंदराज करना ज़रूरी है? जेल में बंद कैदी, तालिब इल्म जो तालीम के लिए कहीं और हों, ऐसा शख्स जो कम मुद्दत के लिए मुल्क से बाहर हो।
नौज़ायद बच्चा, अस्पताल में दाखिल मरीज़ या ऊपर दिए गए तमाम, ऊपर दिए गए तमाम इसका जवाब है। क्वेश्चन नंबर सतारह, दर्ज ज़ैल में से दुरुस्त जुमले का इंतखाब करें। इनमें से कोई नहीं। सेल्फ हेल्ड सेल्फ हेल्ड रिहाइश से मुराद ऐसा घर है जिसमें मालिक मकान अपने घर में रहता हो और किसी किस्म का किराया वसूल ना करता हो। सेल्फ हेल्ड रिहाइश से मुराद ऐसा घर है जिसमें मालिक मकान ने मकान का एक हिस्सा किराए पर दे रखा हो। तो इसका जवाब है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर अठारह, ऐसा मुलाजिम जिसकी कोई और अमूमी रिहाइश ना हो और वो मालिक के घर में रहता हो मगर खाना पीना अलग रखे, उसकी क्या हैसियत होगी? आंसर, अकेले मुलाजिम का अंदराज नहीं होगा, मालिक के घराने का फ़र्द, अलहदा घराना। इसका जवाब है अलहदा घराना। तो ये कटिंग हुई पड़ी है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जवाब, इंटरव्यू देने वाले शख्स से उसकी मर्ज़ी हासिल की जाएगी। क्वेश्चन नंबर बीस, अगर इंटरव्यू देने वाला शख्स या घराना अपनी अमूमी रिहाइश गाह किसी और जगह को तसव्वुर करे तो इसे कैसे शुमार करेंगे? आंसर, ऐसे अफराद या घरानों को दोनों जगह पर शुमार किया जाएगा ताकि उनके सर्वे से बाहर रह जाने के इम्कान को कम किया जा सके। ऐसे अफराद या घरानों को उनकी गैर अमूमी रिहाइश गाह पर मौजूद होने के बावजूद उनकी अमूमी रिहाइश गाह के पते पर शुमार किया जाएगा। ऐसे अफराद या घरानों को उनकी अमूमी रिहाइश गाह पर मौजूद होने की सूरत में ही शुमार किया जाएगा। तो इसका ये तीसरा आंसर है। ऐसे अफराद या घराने को उनकी अमूमी रिहाइश गाह पर मौजूद होने की सूरत में ही शुमार किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, मालूमात के अंदराज के वक्त उनमें से किसका शनासी कार्ड होना लाजिम है? तो इसका आंसर है उनमें से कोई नहीं। शादीशुदा ख़ातून या घराने का सरबराह। तो इसका पहला आंसर है उनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर बाईस, Bisp के मुताबिक घराने का सरबराह कौन हो सकता है? माँ बाप, सबसे बड़ी बेटी, इंटरव्यू देने वाला, सबसे बड़ा बेटा, कोई भी बालिग फ़र्द जिसे तमाम मेम्बरान सरबराह समझते हों। कोई भी बालिग फ़र्द जिसे तमाम मेम्बरान सरबराह समझते हों, ये इसका जवाब है। क्वेश्चन नंबर तेईस। खाना बदोश जो अपने ख़ानदान समेत एक जगह से दूसरी जगह हिजरत में रहते हों और कोई अमूमी रिहाइश गाह ना रखते हों, किस तरह रजिस्टर किए जाएंगे? आंसर, उनको रजिस्टर किया जा सकता है अगर ये शनाख्ती कार्ड रखते हों जिस पर मुस्तकिल पता दर्ज हो। चूँकि ऐसे लोगों को ढूंढना मुश्किल है, लिहाजा उनको रजिस्टर नहीं किया जाएगा। सर्वे के वक्त के पता पर अंदराज किया जाएगा। इंटरव्यू अपनी सवाबदीद पर फैसला करेगा। इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है सर्वे के वक्त के पते पर दर्ज किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, मुंदरजा ज़ैल में से दुरुस्त का इंतखाब करें। इंटरव्यू देने वाले के खदशात का जवाब देना ज़रूरी नहीं। जानबूझकर घराने को एक से ज़्यादा घरानों में तकसीम करने से गुरेज़ करना है। इंटरव्यू किसी भी शख्स का लिया जा सकता है जो घर पर मौजूद हो। हमेशा इंटरव्यू देने को घराने का सरबराह तसव्वुर किया जाएगा। जो घराने बज़ाहिर इमदाद के मुस्तहिक नहीं लगते उनको छोड़ा जा सकता है। तो इसका जवाब है जानबूझकर घराने को एक से ज़्यादा घरानों में तकसीम करने से गुरेज़ करना। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, Bisp सर्वे के तहत समाजी तहरीक या सोशल मोबिलाइजेशन का बुनियादी मकसद क्या है? सर्वे से मुताल्लिक़ शिकायत का अज़ाला करना, मकामी लोगों को सर्वे से मुताल्लिक़ एतमाद में लेना, मकामी सतह पर ग्रुप बंदी करना। इसका दूसरा जवाब है मकामी लोगों को सर्वे से मुताल्लिक़ एतमाद में लेना। क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, मुंदरजा ज़ैल में से कौन सी ज़िम्मेदारियाँ सुपरवाइज़र के ज़िम्मे हैं? सर्वे के दौरान टीम के साथ रहना और उन्हें तकनीकी मदद फराहम करना, अपनी टीम के साथ साथ सर्वे करना, ज़रूरत के हिसाब से मज़ीद दरकार इनोमिनेटर का पाबंद बंदोबस्त करना, ऊपर दिए गए तमाम इनमें से कोई नहीं। तो इसका दूसरा जवाब है, पहला पहला जवाब है सर्वे के दौरान टीम के साथ रहना और उन्हें तकनीकी मदद फराहम करना। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, रसीद में क्यू आर कोड का क्या मकसद है? कोड फॉर्म में मौजूद मालूमात को स्टोर करना करता है। कोड में जीपीएस की मालूमात है। कोड में मुनफरिद नंबर दर्ज हैं, इनमें से कोई नहीं। तो उस जो पर्ची में क्यू आर कोड स्कैन हम करेंगे डिवाइस के ज़रिए, तो उसको कोड फॉर्म में मौजूद मालूमात को स्टोर करता है। ये इसका जवाब है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, एक घराने में दो घराने हैं, ए और बी। ए के पास दो बेडरूम है और बी के पास एक बेडरूम है, जबकि उसके अलावा घर में मुश्तरका अफराद रहते हैं। तो इसका पहला ही जवाब है बी बराबर है दो, ए बराबर है तीन। क्वेश्चन नंबर तीस, अगर महीना और साल मालूम हो तो तारीख़ पैदाइश क्या बनती है? इस महीने की पहली तारीख यकम जनवरी, दोनों में से कोई भी नहीं। तो इसका जवाब है यकम जनवरी। क्वेश्चन नंबर इकतीस, अगर किसी शख्स का पैदाइश का सिर्फ साल मालूम हो तो महीना और तारीख कौन सी दर्ज होगी? इसका जवाब है उसी साल का इकतीस दिसंबर, उसी साल का यकम जनवरी। सिर्फ साल का इंतखाब करें, कोई भी तारीख और महीना मुंतखब करें, उसी साल का यकम जुलाई। तो इसका जवाब है उसी साल का यकम जनवरी। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, अगर एक शख्स हफ्ते में सिर्फ पाँच दिन तीन घंटे रोज़ाना के हिसाब से काम करे तो हफ्ते के कुल कितने घंटे बनते हैं? इसका जवाब है इक्कीस, चौदह, पंद्रह, तीन। तो ये पंद्रह वाला सही है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, अगर एक शख्स हफ्ते में सिर्फ पाँच दिन काम करता हो तो हफ्ते के औसतन कितने घंटे बनते हैं? इसका आंसर है पच्चीस, चालीस, पंद्रह या इनमें से कोई नहीं। तो ये चालीस घंटे बनते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौंतीस, चौंतीस का आंसर है मौसमी उजरती मुलाजमत, दिहाड़ी, गैर ज़राई, ज़ाती कारोबार या गैर ज़राई। तो इस चौंतीस क्वेश्चन का जवाब है ज़ाती कारोबार गैर ज़राई।
क्वेश्चन नंबर पैंतीस, उजर तारीफ़ के मुताबिक क्या होता है? उजर दूसरे लोगों को बग़ैर उजरत के मुलाजमत देना देता है। अजर सर दूसरे लोगों को उजरत के साथ मुलाजमत देता है। इनमें से कोई नहीं। तो इसका जवाब है दूसरा, उजर दूसरे लोगों को उजरत के साथ मुलाजमत देता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, अगर एक सीट के नीचे बाल्टी रख कर टॉयलेट बनाए बनाया हो तो ये कौन सी किस्म होगी? फ्लश खुली नाली से मुंसलिक, फ्लश टैंक से मुंसलिक, खड्डी, गड्ढा या खड खड्डा हुआ। तो इसका जवाब है खड्डी। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, अगर एक फ़र्द घराने के सरबराह का सौतीला बेटा हो तो कौन सा रिश्ता दर्ज होगा? दामाद बहू, सरबराह, बेटा बेटी। क्वेश्चन नंबर अट्ठतीस, अगर एक घराने के पास सात एकड़ ज़मीन हो जिसमें से तीन एकड़ गैर ज़राई हो तो सवालनामे में कितनी ज़राई ज़मीन दर्ज होगी? चार एकड़, सात एकड़, दो एकड़ या दस एकड़? तो इसका जवाब है चार एकड़। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, अगर इंटरव्यू देने वाला ये कहे कि इसके घर में टीवी नहीं है मगर डिश या कोई एंटीना साफ नज़र आ रहा हो तो क्या करेंगे? हमसाये से तस्दीक करेंगे, इससे मज़ीद जांच पड़ताल करेंगे, बग़ैर किसी बहस के हाँ लिख लेंगे, सुपरवाइज़र से बात करेंगे या इंटरव्यू मनसूख कर देंगे। तो इसका जवाब है इससे मज़ीद जांच पड़ताल करेंगे। क्वेश्चन नंबर चालीस, जिस सवाल में दीवारों का मटेरियल पूछा गया है उसमें कौन सी दीवारें मुराद हैं? चार दीवारी, घर के अंदर की दीवारें, उनमें से कोई नहीं। तो इसका जवाब है घर के अंदर की दीवारें। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, अगर इंटरव्यू देने वाले के पास मोबाइल या लैंडलाइन नंबर ना हो तो क्या कोशिश होनी चाहिए? उससे किसी हमसाए ने या करीबी दुकानदार का नंबर लें, जगह खाली छोड़ दें, सर्वे मनसूख करें। तो इसका जवाब है इससे किसी हमसाए ने हमसाए या करीबी दुकानदार का नंबर लें। तो फ्रेंड्स, ये इकतालीस क्वेश्चन है, एक दो मिस्टेक हैं इसमें से। इसका ये मकसद नहीं है कि जवाब देखते जाएं और इसको आगे भगाते जाएं। ये इतनी बड़ी वीडियो बनाने का मकसद ही यही है कि पूरा सवालनामा पढ़ें, फिर उसके आंसर को पढ़ें एक एक करके। जवाब आपके सामने है, ये अपने जहन में रखना है। ये ऑप्शनी तौर पर आपको दिया गया है ताकि आप इस पेपर को जहाँ भी जाएं, डिवाइस पर पेपर हो तो आप इसको पास कर सकें। ये सबसे मुश्किल पेपर है। इसकी एक एक माह, दो दो माह लड़के ट्रेनिंग लेते हैं, उसके बाद ये पेपर जाके पास होता है किसी का और किसी का फेल हो जाता है। ये बहुत टफ पेपर होता है और टाइमर चल रहा होता है। बीस उनतीस मिनट में ये हमने फिल करना होता है। उसके बाद डिवाइस खुद ब खुद लॉक हो जाती है। तो इस खुशी में एक चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें और अच्छा सा कमेंट भी करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो आपको अच्छी से अच्छी मिल सके। आगे हम लिस्टिंग का तरीका बताएंगे आपको।